Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिज़ाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही इजी है ये पैटर्न बनाने में। आप अपने मनपसंद किसी भी कलर में इसको बना सकती हैं और किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकती हैं। आप इसको Sweater में डालिए, Jacket में डालिए, Cardigan बनाइए, छोटे बच्चों के Sweater में डालिए या बड़ों के। तो देखिए, ये है राइट साइड, ये इस पैटर्न का, और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो चलिए इस पैटर्न को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें सिक्स के मल्टीपल फंदे चाहिए। Six plus six plus three extra plus two edge stitch. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो देखिए, यहाँ पे मैंने six plus six plus six plus three plus two यानी टोटल ट्वेंटी थ्री फंदे ले लिए हैं। रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न स्टार्ट होगा। तो फर्स्ट रो देखिए, ये पहला फंदा हम उतारेंगे, ऊन पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे। रॉन्ग साइड है ये फर्स्ट रो हमारे। तो ये देखिए, और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे इस तरह से। तो ये हमारा एज स्टिच। अब इन्हीं छह फंदों को हम रिपीट करेंगे। ऊन पीछे, एक, दो, तीन सीधे फंदे, एक, दो, तीन उल्टे फंदे, ऊन पीछे, एक, दो, तीन सीधे फंदे, एक, दो, तीन उल्टे फंदे हो गए। तीन एक्स्ट्रा जो हमारा है उसको हम ये यहाँ पे सीधा बनाएंगे और एज स्टिच को उल्टा। सेकेंड रो राइट साइड, जो फंदे जैसे हैं उसको हमने वैसे ही बनाना है, यानी उल्टा के ऊपर उल्टा और सीधा के ऊपर सीधा। तो एज स्टिच को उतार लेंगे बिना बुने। अब यहाँ से हमारा बनेगा तीन उल्टा, फिर तीन सीधा। ये हो गया हमारा देखिए छह फंदा, तीन उल्टा, तीन सीधा, तीन उल्टा, तीन सीधा, लास्ट में तीन उल्टा।
और एज स्टिच भी उल्टा। दो सिलाई हो गई, तीसरी सिलाई रॉन्ग साइड से एज स्टिच को उतारेंगे। इसके बाद देखिए तीन फंदे, एक, दो, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन फंदे उल्टे। उन पीछे इन्हीं छह फंदों को रिपीट करेंगे। थर्ड रो है हमारी, एक, दो, तीन सीधा, एक, दो, तीन उल्टा। उन पीछे एक, दो, तीन सीधा, एक, दो, तीन उल्टा। लास्ट में एक, दो, तीन सीधा और एज स्टिच उल्टा। राइट साइड है अब हमारी ये फोर्थ रो। एज स्टिच को उतार लेंगे, ऊन अपनी तरफ करेंगे और देखिए एक, दो, तीन उल्टा, जो फंदे जैसे उनको वैसे ही बनाना है। तीन सीधा, देखिए एक, दो, तीन उल्टा, एक, दो, तीन सीधा, एक, दो, तीन उल्टा, एक, दो, तीन सीधा, एक, दो, तीन उल्टा और लास्ट का सीधा। अब ये है हमारी फिफ्थ रो रॉन्ग साइड। यहाँ पे हम सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। तो पहले फंदे को उतार लेंगे और देखिए जो सीधा है वो भी, जो उल्टा है वो भी, सारे फंदे इस तरह से अब हम सीधा सीधा सॉरी उल्टा उल्टा बनाएंगे। फिफ्थ रो में सारे फंदे उल्टे उल्टे। यहाँ पे देखिए सारे फंदे उल्टे उल्टे। ये हो गया हमारा। अब राइट साइड सिक्स्थ रो यानी कि छठवीं सिलाई। अब यहाँ पे देखिए ये जो सीधे फंदे हैं ये हमारा पैटर्न का मेन बेस है। तो अब एज स्टिच को उतारेंगे। ये जो तीन फंदे हैं इनको हम सीधा बनाएंगे।
जो अभी तक हमने उल्टा बनाया था इसको हमने तीन सीधा बना लिया। अब यार्न ओवर करेंगे इस तरह से और देखिए इस पहले फंदे को बिना बुने उतारेंगे और ये जो दो फंदे हैं इनको हम इस तरह से लेके सीधा बुन के दो का एक कर देंगे और इस उतारे हुए फंदे को इसके ऊपर से ऐसे करके गिरा देंगे। तो यह बन गया हमारा पैटर्न। फिर से यार्न ओवर करेंगे तो देखिए ये है अब हमारा छः फंदा। इन्हीं को रिपीट करेंगे तो देखिए छः सॉरी तीन सीधा यार्न ओवर और अब देखिए इस फंदे को बिना बुने उतार लिया। इन दो फंदों को सीधा बनाएंगे एक साथ ऐसे और अब इस फंदे को जो हमने उतारा है इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे, यार्न ओवर। फिर रिपीट करेंगे एक बार, देखिए एक दो तीन फंदा सीधा यार्न ओवर करेंगे, इस फंदे को ऐसे उतारेंगे बिना बुने। अब इन दो फंदों को हम एक साथ बना के दो का एक करेंगे और इस फंदे को इसके ऊपर से उतार के ऐसे गिरा देंगे, यार्न ओवर, तीन फंदे सीधे, एज स्टिच जो है वो भी सीधा। तो ये हो गई हमारी छह सिलाई की डिजाइन। अब अगले छह सिलाइयों में हमारा यही डिजाइन बनेगा, लेकिन अब इस फंदे पे हम सीधा बनाएंगे और इस फंदे पे हम उल्टा बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे आप एज स्टिच को उतारेंगे, ये देखिए ये हम अपनी तरफ से उल्टा बनाएंगे, यानी कि ये सेवेंथ रो है उल्टा, और ऊन पीछे करेंगे और ये जो हमने तीन का एक करके यार्न ओवर किया है इन तीनों फंदों को हम रॉन्ग साइड से सीधा बनाएंगे ऐसे, ऊन अपनी तरफ, तीन उल्टा, ऊन पीछे। अब ये देखिए ये जो हमने तीन का एक किया है ये एक दो और ये जाली वाला फंदा तीन, इन तीनों को हमने रॉन्ग साइड से सीधा बनाया, तीन उल्टा, ऊन पीछे, एक दो तीन, ये हो गया सीधा। लास्ट में तीन उल्टा और एज स्टिच भी उल्टा। ये देखिए आठवीं सिलाई राइट साइड से पहला फंदा उतारेंगे। अब देखिए यहाँ पे तीन सीधा और तीन उल्टा, एक दो तीन। अब देखिए इन छह फंदों को रिपीट करना है हमको, तो तीन सीधा, तीन उल्टा, तीन सीधा, तीन उल्टा, तीन सीधा और एज स्टिच भी सीधा। तो ये देखिए, अब रॉन्ग साइड फिर से आ गए हम, हमारी नाइन्थ रो है ये। तो अब देखिए जो फंदे जैसे हैं उसको हम वैसे ही बनाएंगे। तीन उल्टा, तीन सीधा, तीन उल्टा, तीन सीधा, लास्ट में तीन उल्टा, सॉरी एज स्टिच भी उल्टा। अब राइट साइड आ गए हम, टेंथ रो यानी ग्यारहवीं सिलाई। तो ये देखिए जो फंदे जैसे हैं उसको वैसे ही बनाना है। तो तीन सीधा, तीन उल्टा, तीन सीधा, तीन उल्टा, तीन सीधा, तीन उल्टा, तीन सीधा और एज स्टिच सीधा। तो ये देखिए यहाँ पे हमारी दस सिलाई कंप्लीट हो गई है। और ये देखिए एक दो तीन चार, ये इसका उल्टा पार्ट देखिए एक दो तीन चार, नीचे भी देखिए एक दो तीन चार। अब ग्यारहवीं सिलाई में हम सारे फंदे ये उल्टे उल्टे बना लेंगे। रॉन्ग साइड से सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। तो ये दो सिलाई बीच में हमारी सीधी उल्टी बनती है, तो रॉन्ग साइड से हमने उल्टा बनाया और राइट साइड से हम जब डिजाइन बनाएंगे तो वो पूरी सीधी सिलाई जाएगी। तो ये देखिए इस तरह से सारे फंदों को हमने उल्टा उल्टा बना लिया इस तरह से।
और अब हमारा पैटर्न बनेगा। देखिए ये एक दो तीन चार है, बस इसी को आप ख्याल करिएगा। अब यहाँ पे देखिए एज स्टिच को उतारेंगे, यार्न ओवर करेंगे। पहला फंदा बिना बुने उतार के अगले दो सीधे फंदे को हम एक साथ सीधा बना देंगे और जो फंदा हमने उतारा है इसके ऊपर से इसको ऐसे गिरा देंगे। फिर से यार्न ओवर और तीन फंदा फिर से सीधा। अब यार्न ओवर करेंगे तो देखिए इन छह फंदों को हमने रिपीट करना है। यहाँ हमने जाली बनाई और तीन का एक किया और ये तीन फंदा हमने सीधा बनाया। फिर से यार्न ओवर करेंगे, पहले फंदों को उतार लेंगे, दूसरे दो फंदे जो हैं उनको हम दो का एक करेंगे और इस फंदे को इसके ऊपर से ऐसे गिरा के यार्न ओवर कर लेंगे। तो ये तीन फंदे का तीन फंदा फिर से हमारा बन गया। तीन सीधा, यार्न ओवर। अब ये फंदा उतारेंगे बिना बुने और इसको हम दो का एक कर लेंगे एक साथ और इस फंदे को इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। फिर से यार्न ओवर करेंगे, तीन फंदा सीधा, यार्न ओवर। अब देखिए ये जो तीन सीधे फंदे हैं, पहले फंदे को इस तरह से उतारेंगे, बाकी के दो फंदों को हम ऐसे दो का एक करेंगे, इस फंदे को इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे, यार्न ओवर करेंगे और फिर लास्ट वाला फंदा देखिए ऐसे। तो ये हो गई बारह सिलाई की हमारी डिजाइन तैयार। इन्हीं फंदों को रिपीट करते जाना है तो हमारा पैटर्न बनके तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो आप ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।